पूरी दुनिया में लगभग 2,52,000 से ज़ादा लोग COVID-19 से मौत के खाट उतर चुके हैं लगभग 37,000,000 लोग इस बीमारी की चपेट में इसके साथी साथ पूरी दुनिया के वैग्याने के इस COVID-19 को हराने के लिए दिन रात महनत कर रहे हैं और कुछ देशों की बातों पर भरोसा करें तो COVID-19 की दवा बना चुके हैं इसी बीच भारत भी दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाते हुए COVID-19 के जंग में शामिल हैं भारत भी COVID-19 की दवा बनाने के बहुत नस्दीक पहुँच चुका हैं COVID-19 को हराने को लेकर भारत की चार वैक्सीन का रिसर्च आखरी पड़ाव पर हैं और भारतिय वैग्याने कब इसको लेकर अंतिम चरण में पहुँच चुके हैं इस बात का खुलासा तब हुआ जब प्रधानमंत्री मोदी देश भर के एक्सपर्ट के साथ बात कर रहे थी पिये मोदी ने COVID-19 को लेकर जांच, टेस्टिंग और टास्क पोर्स को लेकर चरचा थी इसके साथी साथ अहिकारियों और वैग्यानिकों से पिये मोदी ने COVID-19 को लेकर संभावनाओं पर विचार किया इसी बैठक में COVID-19 को लेकर तमाम एक्सपर्ट्स ने बताया कि 30 से जादा वैक्सीन्स पर अलग-अलग चरणों में काम चल रहा है और चार दवाय अंतिम चरण में इस समीक्षा बैठक में प्रधानमंत्री मोदी ने वैग्यानिकों से COVID-19 को लेकर तेजी लाने को कहा साथी साथ ये भी वादा किया कि केंद्र सरकार उन्हें इस दिशा में आगे बढ़ने को हर मदद करेगी और जो भी ज़रूरी संसाधन है वो भी उपलब्द कराए जाएंगे साथी बैठक में मोदी ने वैग्यानिकों को ये भी सुझाव दिया कि दवा, टीका और जांत से जुड़े मसलों पर हैक्थॉन का आयोजन होना चाहिए इसके लिए स्टार्ट अप कमपनियों को सामने आना चाहिए और देश को इस जंग में आगे बढ़ना चाहिए कोरोना को हराने के लिए वैक्सीन के विकास में तीन तरह के काम किया जा रहा है पहला मौजूदा ड्रग्स में दुबारा से काम किया जा रहा है और कम से कम चार ऐसे ड्रग्स हैं जिन पर काम किया जा रहा है दूसरा COVID-19 को लेकर नए तरह के ड्रग्स पर काम चल रहा है और इसके साथ ही साथ प्रयोक्षाला में जात चल रही है तीसरा पौधों से COVID-19 की काट खोजी जा रहे हैं जिन से वैक्सीन बनाने में मदद मिल सके और उस काम को लेकर देश भर में शोग चल रहे हैं जिनने जल्द सफल होने की उमीद था कि COVID-19 को सफलता पूरवक हराय जा सके तो आप समझ सकते हैं कि कैसे भारत अंतिम दौर में है और कैसे COVID-19 को हरा रहा है